भाई साब क्या बेमिसाल टीजर था डेड़पुल का बिलकुल मजा ही आ गया और काफी दिनों बाद किसी मार्वल मुवी के लिए मैं एक्चली एक्साइटेड हुआ हूँ तो आज हम कुछ जादा नहीं बलकि बस डेड़पुल 3 के एक्साइट्मेंट को और एक लेवल उपर ले जाएंगे और बात करेंगे डेड़पुल 3 सबसे पहले अगर बात की जाए ट्रेलर्स की तो मुझे एक बात तो हैंपर साफ साफ क्लियर हो गई यह मुवी एक्चली पूरी तरह से मार्वल फैंस के लिए ही बना है वो फैंस जिनोंने मार्वल की चार और की मूवी और टीवी शोउस देखी है जो मार्वल फैंस के लिए तो बहुत अच्छा है लेकिन शायद कैज्वल फैंस के लिए उतना नहीं बट हम सब जानते हैं कि हमें से बहुत सारे लोग इतना तो जानते ही होंगे कि इस मूवी के अंदर क्या होने वाला है ट्रेलर की शुरुवात में यहाँ पर डेड़पूल के बर्डे को दिखाया जाता है जहाँ पर फिलाल डेड़पूल और बेनेशा के बीच में फासले बढ़ गए हैं जिसे अफकॉस और ज़्यादा एक्प्लेन किया जाएगा मूवी के अंदर लेकिन खास बात इस सीन के अंदर ये भी है कि यहाँ पर हमें कई सारे पुराने केरेक्ट्रिस देखने को मिलना है जिसमें से अफकॉस बहुत सारे केरेक्ट्रिस का सेंस बनता है कि टीवी ने उसे पकड़ने में इतना वक्त क्यों लगाया खैर मैं इस बात को एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर हमें एक बहुत ही फणी सा रियाक्शन और इस चीज़ का एक एक्स्प्लेनेशन डेडपूल अप्टी तरफ से जरूर देगा आगे जाकर हमें सीन देखने को मिलता है जहाँ पर टीवी के एजेंट्स डेडपूल को जबर्जस्ती अपने साथ टीवी के हेड़कॉर्टर्स ले जाते है और डेफिनिटली यह टीवी थोड़ा देखने में अलग है क्योंकि हो सकता है कि यह भविश्य का टीवी हो क्योंकि यहाँ पर एक्टर मैथ्यू मैकपेडन एक्चली पैराडॉक्स का रोल निभा रहा है जो बेसिकली कॉमिक बुक के अंदर मोबी एक्स का एक अपग्रेडिड वर्जन होता है बट हो सकता है कि मार्वल सिर्माटिक इनवर्स के अंदर यह दोनों केरेक्टर्स और परस्नालिटिस डिफरेंट हो और लोकी सेजन टू के बाद शायद मोबियस की रियल लाइफ डेश्क्नी एक्चली में चेंज हो गई हो और उसने एक्चली टीवीए को छोड़ दिया हो एनिहाओ यहाँ यहाँ पर हमें डेडपुल अपने आपको क्लेम करता हुए नजर आ रहा है अब यह एक मेटा रेफरेंस था कि मार्वल की फिलाल हालत पर एक मजाक लेकिन फिलाल की तो सचाई यही है और यह बहुत कड़वी है क्योंकि अगर एक आद प्रोजेक्स को छोड़ दिया जाय तो मार्वल सिनमाटिक इनवर्स के फेज 4 और 5 के साथ एमसी उ डेड़ ही चल रहा है एक्चली यहाँ पर डेड़पूल के अंदर इतना पोटेंशल है कि वो पूरे के पूरे फ्रेंचाइजी को रिवाइव कर सकता है लेकिन इस मुवी से हमें क्या उमीद लगानी चाहिए वैल इट्स ऑ नो ब्रेइनर की टीव एक इन्वाल होने के बाद यह बेसिकली एक मल्ती वर्सल मुवी ही होने वाली है और यह मुवी एक औल इनौल एक मेटा कॉमेडी होने वाली है डेड़पूल के मार्वल सेरेमाटिक इनवर्स को जॉइन करने का जिसमें TVA स्पेसिफिकली उसकी help ले रहा है अपने फैलाए हुए रायते को समिटने का जिसके card throughout the teaser हमें देखने को मिला है कि Deadpool अलग-अलग important locations में अंदर हमें दिख रहा है जैसे कि Age of Ultron वाला वो बर्फ वाला sequence and definitely यहाँ पर Deadpool TVA के भी bus के बाहर हो जाएगा और उसी से निपटने के लिए यहाँ पर एक और container को लाया जाएगा जिससे यह movie complete होगी यानि The Wolverine क्यार surprisingly हो सकता है कि इस movie के अंदर She-Hulk 100 से भी inspiration लिया जाए जो 28 December 2005 को publish हुई थी और जैसा कि She-Hulk का भी एक character element है fourth wall को break करना डेडपुल के लिए इसे repurpose करना काफी सही हो सकता है एनिहाव ट्रेलर का यह पुरा कपुरा abandoned post-apocalyptic giant 28th century fox वाला यह location कुछ और नहीं बलकि 99.99% TVA की The Void है जहाँ पर दुनिया भर के Marvel's Rematic Universe और Marvel Multiverse से जुड़े हुए कबार देखने को मिलेंगे including a giant heli carrier का पूरा कपूरा wing साथी साथ यहाँ पर अलायत का भी appearance पूरी तरस्या में देखने को मिल सकता है Care movie का माल मसाला यहीं पर खतर नहीं होता असनी मजा तो cameos दिलाने वाली है और अगर आप एक Eagle Die Marvel फैन है तो आप में से बहुत सारे लोगों ने कई सारे cameos को already notice करना शुरू कर लिया होगा जिनमें सबसे पहले इस scene को देखने के बाद मुझे ऐसा ही लगा था कि यह Professor Xavier होने वाले है तो यह most probably किसी और alternate reality की character हो सकती है और इस particular character को play करने के लिए most probably यहाँ पर actress Emma Corrine को ही चुना गया है साथ ही साथ हमें यहाँ पर hint Savage Land का भी मिला है जो वैसे तो Marvel की comic book reality के अंदर Antarctica में एक location है बट Dr. Strange in the Multiverse of Madness के अंदर शायद इस बाट का hint दिया गया था कि एक multiversal reality है जैसा कि Deadpool अलग-अलग multiversals को hop कर रहा है क्या पता वो ऐसे ही किसी Savage Land के reality में चला है इसके साथ साथ हमें यहाँ पर Wolverine के iconic white tuxedo वाला वो look देखने को मिलता है जिसमें वो कुछ समय के लिए आई-patch पहनता है जहां पर वो basically इसकी मदद से अपने आपको disguise करता है Marvel के मदरिपूर location के अंदर और possibly यहाँ पर हमें इसी का reference इस movie के अंदर देखने को मिल सकता है आगे हमें देखने को मिलता है डेडपूल का एक नया updated suit with his new and iconic belt buckle जो डेडपूल को बहुत पहले adopt कर लेना चाहिए था बट कोई बात नहीं हम तो Marvel fans हैं इनके लावा हमें जो नहीं देखने को मिले उसके बारे में बतायता हूँ जहां पर through rumors और कई सारे set images हमें पता चला है कि Fox से हमें काफी सारे characters देखने को मिलेंगे जिसमें Ben Affleck वाले डेडल movie की Electra याने Jennifer Gardner हमें अपनी character में नज़र आएंगी साथ ही साथ हो सकता है कि हमें 20th century Fox के पिछले या नए reboot के Fantastic Four के कोई नज़र नज़र आ सकते हैं इसके साथ साथ X-Men में सिर्फ और सिर्फ Wolverine ही देखने को मिले इस बात के बहुत ही कम chances हैं और एकाद character हमें और देखने को मिल सकता है जो original X-Men movie series का हिस्सा थे जहाँ पर कुछ reports की हिसाब से original Sabertooth का रोल प्ले करने वाले टाइलर मीन और टोड का रोल प्ले करने वाले रे पार्क को The Void के set photos में देखा गया था वहीं पर इस बात की पूरी possibility हो सकती है कि यहाँ पर हमें Hugh Jackman अपने इस character को आखरी बार एक बार फिर से प्ले कर रहे हूँ तो उनकी लगसी को शायद यहाँ पर डेफनी की character X-23 भी आगे बढ़ा सकती है Chances Halle Berry के Storm, Femke Jensen के Jean Grey और James Martin के Cyclops के भी है और हो सकता है कि यहीं movie एक cooking ground बन सकती है Channing Tatum के अपनी Gambit movie का जो बहुत लंबी समय से अटकी हुई है और definitely कहीं न कहीं इसका भी मजाग उड़ाया जाएगा इस सब के अलावा जब बात reality से डिल करने की हो रही है तो कुछी पलो के लिए ही सही लेकिन हमें यहाँ पर लोकी का cameo भी मंगता है क्योंकि बात जब reality से जुड़ी हो तो ये चीज थोड़ी serious हो जाती है और बात जब हम alternate reality का explore करने की कर रहा है तो हमें Deadpool का एक भी alternate version देखने को नहीं मिलेगा ये बात कहीं से भी मुझे हज़म नहीं हो रही तो एक आद अड़ा टेड़ा version ऑफ डेड़पूल इस मुवी के अंदर तो पक्काई होना चाहिए लेकिन जो सबसे shocking और सबसे surprising cameo होगा वो होगा Taylor Swift का जो in any form और capacity इस मुवी से जुड़ी होई है किसी में किसी रूल को लेकर actually fan साल 2016 से ही उन्हें actually Dazzler के रूल के अंदर देखना चाहते है Dazzler basically एक mutant है जो अपने musical abilities का इस्तेमाल करती है लेकिन साल 2016 में किसी और को ही X-Men Dark Phoenix मूवी के अंदर Dazzler के form में दिखाया गया था इसके लावा strong rumors इस बात के भी है कि वो हमें यहाँ पर एक Lady Deadpool का रूल प्ले करते वे नजर आ सकती है बड़ सबसे बड़ा सवाल कि Taylor Swift है क्यों वैल Taylor Swift और Ryan Bernard Soroon की wife टाइमली friends है जहाँ पर कई बार इन दोनों को एक दूसरे के parties में भी देखा गया है जहाँ पर इस अकेले pre-recorded tour में तकरीबन 261 million dollars कमाये है वो भी 10 से 20 million dollars के खर्चे पर and definitely Taylor Swift के fans एक financial insurance बन सकते है but definitely इस movie की पूरी की पूरी highlight सिर्फ और सिर्फ Taylor Swift ही नहीं होगी so guys उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद जरूर आई होगी और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करीगा comment पर आप जरूर बताईएगा कि मैंने इस वीडियो में क्या क्या छोड़ा और actually आपने क्या क्या पकड़ा चैनल पर अगर आप नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि मैं आसी ऑसम वीडियो चैनल पर लाते रहते हैं मैं जल्दी आपको एक नई वीडियो में देखने को मिलूँगा तब तक आप मारे इन वीडियो को इंजॉय कर सकते हैं तक ये वर वाचिए तुन थे नेक्ट वीडियो तिल देन टेक्ट चैनल गुट्बाइ